सब्सक्राइब केजिए एसन जोती लर्निक चैनल को और बेल आइकन को जरूर दवाईए उसके वाद जो आल आता है उसको जो जो भी वीडियो आप देखते हैं उस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए इसमें यह जीके है जीके का एट पार्ट है तो लिए हम को सुरू करते है फर्स कोश्चन है हाव मेनी स्पोक्स आदें नेस इन नेशनल फ्लैग ऑफ इंडिया जो नेशनल फ्लैग इंडिया का होता है उसके बीच में देखिएगा एक सर्कुलर यह तो उसमें स्पोक्स होते हैं सर्कुलर में तो टोटल कितने स्पोक्स हैं यही कोश्चन है आपको तो टाइम आपका सुरू होता है, यह 24 स्पोक्स होते हैं यह नेशनल फ्लैक के सर्कुलर पार्ट में, अब प्रियोडिक टेवल, अब प्रियोडिक टेवल देखे होंगे, उसमें जो ग्रूप होते हैं, और कितने ग्रूप होते हैं, एक कोश्चन है, 18 ग्रूप होते हैं, प्रियोडिक टेवल में 18 ग्रूप होते हैं, मैं केम्प इस रिटेन वाई, इस बुक को किस ने लिखा है, चार जो राइटर के नेम गिवेन है, आपको एक नेम सेलेक्ट करना है, इस बुक को अडॉल्फ हिटलर ने लिखा था, Which part connects red sea and Mediterranean sea? Red Sea and Mediterranean sea आप देख रहे हैं, उसके बीच में एक kanal है, वो कौन सा है, कौन सा पार्ट है, जो इन दोनों को connect करता है, क्या है, उसका नाम यह बताना है, स्वेज कैनल जो है और रेड़ सी और मेडिटेडियन सी को कनेक्ट करता है दप्रियेड अफ वेडिक कल्चर वेडिक कल्चर का प्रियेड कौन सा था यह आपको बताना है 1,500 B.C. to 600 B.C. 2,500 B.C. वाट इस लार्जेस्ट पाट अब डाजेस्टिव सिस्टम डाजेस्टिव सिस्टम का लार्जेस्ट पाट जो होता है वो कौन सा होता है 2,500 B.C. 1,500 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 B.C. 2,500 B.C. 1,500 B.C. कि एक फॉर्टी फॉर्थ अमेंडमेंडमेंट में राइट उप पर्टी को फंडमेंटल राइट से हटा दिया गया था आज भर सेटलाइट कब लांच किया गया था 1975 में आज भर सेटलाइट को लांच किया गया था वेन वाज पीन कोड सिस्टम इंटर्डूश भारत में पीन कोड सिस्टम कब इंटर्डूश किया गया था 1972 में पीन कोड सिस्टम इंटर्डूश किया था वाटर का बोइलिंग पोइंट कितना होता है केल्वीन में 373 केल्वीन होता है वाटर का बोइलिंग पोइंट विलियम कब किस स्पोर्ट से एसोसियेट है यह बास्केट बॉल से एसोसियेट है विलियम कब बास्केट बॉल से एसोसियेट है जंक इमेल को क्या कहा जाता है इन तीन आफसन गिवेन है इसमें से किसको जंक इमेल कहा जाता है इस पूल को जंक इमेल कहा जाता है हूँ गॉट नोबल प्राइज फॉर एक्नॉमिक्स एक्नॉमिक्स में किसको नोबल प्राइज मिला है नेम गिवेन है उस नेम आपको सेलेक्ट करना है अमरत्या सेन को एक्नॉमिक्स का नोबल प्राइज दिया नवाद वाद वाद थार्पलिस नवाद वाद था फॉर सीवा रमनम कमीटी के रेकुमेडेशन से नवाड इस्टाबलिश हुआ था और तो है आपको कोई भी सेजेसन है तो कॉमेंट बॉक्स में जरूर कीजिए वीडियो देखने के लिए आपको थैंक